Hello everyone, welcome to my YouTube channel Nikita Arora this side. आपको नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जी हाँ, मैं बहुत ही लंबे ब्रेक के बाद वापस आ रही हूँ, लेकिन इस साल मैं आपको पिछले साल से भी ज़्यादा सिखाने वाली हूँ, नई टेक्निक्स, नए लुक्स और बहुत सारा नॉलेज। तो अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आज हम सीखने वाले हैं बहुत ही सल्ट्री सा, Dewy सा नो makeup makeup look. अगर आप ये लुक मास्टर करना चाहते हो तो आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है। सारी प्रोडक्ट नॉलेज आपको मेरी वॉइस में मिल जाएगी, तो आपको ये वीडियो ध्यान से सुनना है। यहाँ पर हम मॉइस्चराइज़र लगा चुके हैं जो कि एम्ब्रोलिस का था, और अब हम लगा रहे हैं प्राइमर जो फॉरएवर 52 का है, मॉइस्चर बेस। इवनली एप्लीकेशन करना है और उसके बाद हमें यहाँ पर करना है कलर करेक्शन, जहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ पैक कॉस्मेटिक्स का H D studio colour corrector in the shade fresh brew. काफ़ी लोग ऑरेंज करेक्टर लगाते हैं, डिफरेंट टाइप के पर्पल, येलो, ग्रीन करेक्टर्स लगाते हैं, बट आपको उसकी ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी अपने स्किन टोन से दो से तीन शेड डार्क का कंसीलर ले सकते हो और उसे अपने प्रॉब्लमेटिक पॉइंट्स पे लगा सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो हमारी मॉडल को डार्क सर्कल्स है, थोड़े से एक्ने मार्क्स है, अराउंड द माउथ एरिया थोड़ा सा डार्क है, तो हम उसे अच्छे से कवर कर रहे हैं। ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, एप्लीकेशन टेक्निक भी बहुत करेक्ट होनी चाहिए। गाइस, सिर्फ वीडियो देखने से मेकअप नहीं आएगा, प्रैक्टिस करना भी उतना ही ज़रूरी है। तो आपको इसे अच्छे से अप्लाई कर लेना है ऑल ओवर द फेस। और गाइज़, मैं बहुत ही अमेजिंग सी अनाउंसमेंट करने वाली हूँ, वो इस वीडियो के बीच में कहीं पर भी हो सकती है, तो इस वीडियो को ध्यान से सुनिए और देखिए और मेकअप की नोट्स बनाना ना भूलिए। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा concealer completely all over the face apply हो चुका है। अब हम ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ध्यान रखिए आपका ब्यूटी ब्लेंडर डैम्प होना चाहिए, यानी गीला होना चाहिए, पर उसमें पानी ड्रॉप नहीं करना चाहिए, पानी पूरा निकाल देना है। और ड्राई तो बिल्कुल ही नहीं यूज़ करना है, बहुत लोग इसे ड्राई यूज़ करते हैं। सो आप ध्यान से अपने ब्यूटी ब्लेंडर को गीला करें, उसमें से सारा पानी निकाल लें और उसे अच्छे से all over the face blend कर लीजिए। उससे क्या होगा, आपका प्रोडक्ट जो भी एक्स्ट्रा है वो ब्यूटी ब्लेंडर में आ जाएगा, ब्रश के स्ट्रोक्स ब्लेंड हो जाएंगे और आपको मिलता है एंड में एक फ्लॉलेस बेस। कलर करेक्टर को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे बेस के तरफ। तो हम यहाँ पर पैक के स्टूडियो कंसीलर्स यूज़ कर रहे हैं दो शेड में, तो उसे हम अच्छे से मिक्स करके all over the face apply करेंगे एक कंसीलर बफर ब्रश से। आप कोई भी ब्रश ले सकते हो अप्लाई करने के लिए, बट इतना ध्यान रखिए कि आपको उसे इवनली कोट करना है फेस पर, ऐसा नहीं कि कहीं ज़्यादा कहीं कम। और आप देख सकते हो मैं ड्रैग नहीं कर रही, मैं डैब कर रही हूँ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डैबिंग टेक्निक से आपका कंसीलर प्रॉपर स्किन के अंदर तक जाता है और इवनली कोट हो जाता है। जो भी प्रोडक्ट्स मैं यूज़ कर रही हूँ, अगर आपको ये परचेज़ करने हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक कर सकते हैं और इस प्रोडक्ट की वहाँ डिमांड कर सकते हैं। आपको 100% ओरिजिनल ऑथेंटिक प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे।
एक चीज़ और गाइज़, आपको मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे प्रॉमिस करना है कि आप सिर्फ ये वीडियो को देखोगे नहीं बल्कि प्रैक्टिस भी करोगे। ट्रस्ट मी गाइज़, अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो आपका स्किल्स इतना परफेक्ट होता जाता है कि आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि आपको मेकअप आता नहीं है या आपने वीडियो से देखकर सीखा हुआ है। और एक चीज़ गाइज़, एक बार वीडियो देखने से आपको याद नहीं रहेगा। अगर आपने नोट्स लिखे हैं तो भी अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने एक आधा स्टेप मिस कर लिया होगा, तो जब आप प्रैक्टिस करते हो तब आपको सेम रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। तो आप क्या कर सकते हो, आप वीडियो को साइड में ऑन रख सकते हो, step by step procedure follow कर सकते हो और उससे आपका मेकअप का एंड रिजल्ट बहुत अच्छा होगा। और एक चीज़, अगर आप इसे प्रोफेशनल लेवल पर लेके जाना चाहते हो, लाइफ में कुछ करना चाहते हो, इस फील्ड में आना चाहते हो, अपना करियर का लेवल ऊपर लेकर जाना चाहते हो, तो आप हमारे Offline कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हमारा बहुत ही अमेजिंग सा सिक्स वीक्स का professional makeup and hair artistry course है जो आपको एक लेमैन से प्रोफेशनल आर्टिस्ट बना देता है ओनली इन सिक्स वीक्स। चलिए इस बेस को ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड करते हैं। मैं आपको बता चुकी हूँ ब्लेंडर से ब्लेंड करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं ऑलरेडी। तो अब हम यहाँ पर लगाएंगे ब्लश। ब्लश को लगाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ब्रश और ये ब्लश मैं लगा रही हूँ कीको मिलानो का। इसे अच्छे से चीक्स के ऊपर इवनली एप्लीकेशन करना है। कोई भी प्रोडक्ट डायरेक्टली उसके पैकेजिंग में से ना लगाएं। प्रोडक्ट को या तो ब्रश पे पहले ट्रांसफ़र करें फिर लगाएं, या तो उसे मिक्सिंग प्लेट पर निकाल लें फिर लगाएं। इससे क्या होता है, आपको प्रोडक्ट में बहुत ज़्यादा कंट्रोल मिल जाता है, प्रोडक्ट एक्टिवेट हो जाता है। अगर आप प्रोडक्ट डायरेक्टली पैकेजिंग में से लगाते हो तो आपको उस पर कंट्रोल नहीं मिलता है और वहाँ पर प्रोडक्ट ज़्यादा भी लग जाता है, तो इससे आपका मेकअप पैची और ब्लॉची लग सकता है। इस ब्लश को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैं सिलेक्टेड एरियाज़ पर, आप देख सकते हो छोटे ब्रश से सिलेक्टेड एरियाज़ पर मैं पाउडर से लॉकिंग कर रही हूँ, यानी जहाँ हमारा सबसे ज़्यादा फेस क्रीज होता है या हमें स्वेट आता है तो उस एरिया को हम पाउडर से लॉक करेंगे। यही टेक्निक के वजह से बाकी का बेस हमारा Dewy लगता है। आप लोग या बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि पूरे फेस को पाउडर से लॉक कर देते हैं तो वो मैटिफाई हो जाता है, तो वो लुक आपका Dewy नहीं लगता है। इस टेक्निक से आपका फेस जहाँ पर Dewy दिखना चाहिए वहाँ Dewy दिखेगा। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए कि मैं कहाँ कहाँ पाउडर अच्छे से इसे लॉक कर रही हूँ। अब आती है अनाउंसमेंट की बारी। तो हमने शुरू किया है hundred day challenge of hacks with Niki on Instagram. अगर आप अभी तक हमें Instagram पे फॉलो नहीं कर रहे हैं तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है और साथ ही में मेरी Instagram आईडी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है, तो आप हमें Instagram पर फॉलो कीजिए। और ये सिर्फ आपके लिए हैक्स नहीं है, बल्कि इन हैक्स के साथ आपको बहुत सारे डेली बेसिस पर गिफ्ट्स भी मिलते हैं। तो हैक्स में पार्टिसिपेट करने के लिए सिर्फ दो चीज़ें करनी है आपको। मुझे कमेंट सेक्शन में येस लिख के बताइए कि येस आपको हमें हंड्रेड डेज चैलेंज में ज्वाइन करना है, और दूसरा आप हमें Instagram पर जाकर फॉलो कीजिए।
चलिए तो इस लुक पर फिर से आ जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही प्रिसाइसली मैंने पाउडर कर दिया है सारा फेस और अब आगे हम पाउडरिंग के बाद इस पर लगाएंगे हाइलाइटर। मैं आपको इन डेप्थ लिप tutorial भी देने वाली हूँ, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। और मैं उन लड़कियों को एक मैसेज देना चाहती हूँ जो हमेशा घर बैठ के वीडियोस देखते हैं लेकिन कुछ कर नहीं पाते हैं और कोई ना कोई रीज़न के वजह से रुक जाते हैं लाइफ में। तो मेरा आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, get up and do something for yourself. आप उठिए और कीजिए, because बैठने से कुछ नहीं होने वाला है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आप एजुकेटेड नहीं हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आपके पास इस फील्ड के रेलेवेंट कोई डिग्री है या नहीं है। तो ये सारे हैं ना सिर्फ बहाने और हर्डल्स है आपके और आपके पैशन के बीच में। तो आपके पैशन को उठाकर आपके एक प्रॉफिटेबल करियर में चेंज कीजिए। तो आ जाते हैं अब लुक के ऊपर। यहाँ पर मैं कॉस्मिक ग्लो का क्रीम हाइलाइटर लगा रही हूँ। जैसे कि मैंने आपसे कहा कोई भी प्रोडक्ट हमें डायरेक्ट अप्लाई नहीं करना है, तो मैंने हाइलाइटर को ले लिया है ब्यूटी ब्लेंडर के बैक साइड पे और उसे मैं अच्छे से उसके हाई पॉइंट्स पर लगा रही हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं कि कितना ग्लोई और Dewy लग रहा है फेस और नेचुरली लग रहा है, ऐसा नहीं कि ऑयली लग रहा है। और उसी हाइलाइटर को लेकर मैंने आई शेडो भी लगा दिया है साथ ही में। अब आते हैं लिप्स के ऊपर। लिप्स को पहले मैंने आउटलाइन किया है ब्राउन लिप लाइनर से, अच्छे से आउटलाइन कीजिए। उसके बाद उसमें क्रीम लिपस्टिक मैंने अप्लाई की है, which brings out the lips more. Directly liquid या ग्लॉस अप्लाई नहीं करना है, पहले आपको लिप लाइनर लगाना है, फिर आपको क्रीम लिपस्टिक लगानी है। अभी यहाँ लुक कंप्लीट भी नहीं हुआ है और आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी कितना नेचुरल Dewy और ग्लॉसी लग रहा है। यहाँ पर अब हम ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा लिप ग्लॉस, क्योंकि हमने ये no makeup makeup everyday dewy glossy look किया है जो एक्चुअली सबकी डिमांड होती है। तो अब हम यहाँ पर लगा रहे हैं मस्कारा, क्योंकि नो makeup makeup look में है ना लैशेज़ नहीं अच्छी लगती हैं, तो नेचुरली मस्कारा आप लगा लीजिए। अच्छे से अच्छा मस्कारा लगाइए, आपकी लैशेज़ बहुत अच्छी लगेंगी। लास्ट में इसे आपको फिक्सिंग स्प्रे से फिक्स करना है, do not forget. और साथ ही में आपको आपका नेक और चेस्ट भी कवर करना है, क्योंकि आपका फेस का टोन अलग हो जाएगा और चेस्ट और नेक का टोन अलग हो जाएगा, तो it is going to look funny. इसके लिए हम यहाँ पर बॉडी मेकअप भी कवर करते हैं। जी हाँ, मैं ये मेरी ब्राइड्स के साथ भी करती हूँ। तो ये बहुत ज़्यादा एक प्रोफेशनल होने की निशानी है। अगर आप नहीं करोगे तो आपका फेस अलग दिखेगा और नेक अलग दिखेगा, which is not advised. तो अभी यहाँ पर उसके ऊपर मैंने लगा दिया है हाइलाइटर। यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ विजियार्ट का हाइलाइटर। ये हाइलाइटर मैंने फेस पर नहीं लगाया, बट डायरेक्टली मैंने उसके शोल्डर्स और कॉलर बोन्स के ऊपर लगा दिया है। और यहाँ पर हमारी ये लुक ऑलमोस्ट फिनिश हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितना Dewy, ग्लोई और अमेजिंग लग रहा है। और गाइज मैं आप लोग से एक और प्रॉमिस करना चाहती हूँ, एवरी संडे मैं एक tutorial लेकर आऊँगी यूट्यूब पर। उसके लिए आपको मुझे सब्सक्राइब करना है, इस वीडियो को लाइक करना है और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। I will see you every Sunday.